हेलो एन वेलकम फ्रेंग मैं हूं समीर आपका दोस्त और होस्ट और आप सब लोगों का स्वागत है आज फिर से एक न्यू बिजनेस आइडिया लेकर आया हूं मैं आपके पास आगे बढ़ने से पहले मैं आपके बताना चाहूंगा कि अगर आप मैंसे कोई भी परसन गुमा कर सकते हो यह वाट्सप कर सकते हो अगर आपके किसी दोस्त को बनवाना है तो भी आप उसे मेरा नंबर दे सकते हो मैं आपकी और आपके फ्रेंड की जरूर है लेकिन वह भाड़े की रकम से संतुष्ट नहीं है और वह extra पैसा कवाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आपको पत बिजनेस बढ़ते जा रहा है वैसे वैसे काफी सारे लोग ट्राइवल कर रहे हैं यह जो बिजनेस ट्राइवलर्स है यह होटेल में रहना इनको काफी महंगा पड़ सकता है तो इनके लिए जो एक चीपर औरनेटिव टू होटेल जो है वो है सर्विस अपाट्मेंट जी हाँ तो आप किस तरीके से सर्विस अपाट्मेंट का बिजनेस टार्ट कर सकता हो सर्विस अपाट्मेंट क्या होता है सर्विस अपाट्मेंट एक फ्लैट होता है आप एक फ्लैट को आप जब रेंट पे देते हो तो आपने जिसको रेंट पे दे दिया वह आपको हर मंथ का रेंट देता है irrespective of the fact कि वह कित्ते भी दिन उस घढर में रहे हैं आपको उससे मतलBo्हा है यो एक दिन रह रह रहा है यह रोज रह रहा है उसको आपको पूरा महीने का रेंट देना है लेकिन service apartment भूट डिफरेंट होता है rent के हिसाब से service apartment hotel जैसा होता है जिसमें उसकी booking की जाती है नॉर्मली service apartment की booking कुछ इस तरीके से की जाती है कि अगर आपके service apartment के flats है जिसके पूरा furnished है, hotel जैसा पूरा furniture है, electronic equipment है, TV है, washing machine है fridge है, kitchen है तो जो companies होती है वगेरा वगेरा ट्रैवल करते रहते तो जब ये ट्रैवल करते तो ये होटेल बहुत expensive हो जाता है तो ये companies क्या करती है service apartment owners को बोलती है कि हम आपका service apartment साल के दो महीने के लिए book करते हैं, अब ये जो दो महीने वाला 60 days, तो ये एक साथ नहीं होते 60 days से इसकी bookings होती है और इससे service apartment के owner को अच्छा पैसा मिलता है और company को hotel से कम price का room मिल जाता है और service apartment के owner को normal rent से ज़्यादा returns मिल जाते हैं लेकिन service apartment इतना असान नहीं जितना आप समझ रहे हो तो कि उसके अंदर आपको properly maintain करके रखना है ज़रूर यह नहीं है कि आपका service apartment साल के 12 महिने rent पे जाए तो हो सकता है कुछ समय वो बंद भी रहे तब आप उसको इस्तिमाल कर सकते हो airbnb में airbnb क्या है वो आप google करके देखिए वो आपको help करेगा आपका service apartment rent पे चड़ाने के लिए अब जब बात करते हैं service apartment business को start करने के लिए कुछ registration की जरूरत है वो registration होते हैं घुमास्ता license जिसको shop and establishment license भी कहा जाता है second चीज जो उसके लिए आपको लगेगी वो है GST number क्योंकि बिना GST number के बड़ी companies आपके साथ tie up नहीं करेगी तो यह दो दो documents आपको compulsory लगेंगे इसके अलावा अगर आपके पस company आधार है तो यह तो और भी अच्छी बात हो गई तो friends इस तरीके से आप अपना यह तीन registration करवा के आप अपना service apartment का business start कर सकते हो अगर आप service apartment का business start करना चाते हो यह registration करवाना चाते हो तो आप जहां कई भी हो इंडिया में मैं आपकी help करूँगा है registration करवा के देने में आपको सिर्फ यह करना है कि अपना pancard, अधार card, photo, electricity bill और cancel check का copy मुझे whatsapp कर देना है मेरा number नीचे दिया हुआ है आप मुझे call भी कर सकते हो अगर आपको कुछ doubts है तो आप comment box में लिख सकते हो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो नहीं अच्छा लगा तो भी लिख सकते हो और अगर मैंने कुछ चीज मिस कर दिया है तो आप बता सकते हमारे दर्शकों को कि वो क्या चीज़ है तो मैं आपको यह नहीं बोलूँगा कि आप इसे subscribe करो व्योंकि अगर आप अच्छे पैसे कमाना चाते हो और अच्छा बिजनेस करना चाते हो तो आप खुद से इसे subscribe करेंगे ताके आपको हर रोज एक new business idea के बारे में जानकारी मिले थांक्स फर वाचिंग बाई बाई तेक केर